Good morning children, welcome to e classes. Fourth poem तक आप कर चुके हैं। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा स्वराज्य की नींव। लेखक हैं विष्णु प्रभाकर। स्वराज्य, सबसे पहले तो टाइटल का हम मीनिंग लिखेंगे। स्वराज्य का मीनिंग होता है आज़ादी, स्वतंत्रता। नींव का मीनिंग होता है बेस। जैसे हम कहते हैं ना मकान खड़ा करना है तो उसकी नींव मजबूत होनी चाहिए ना, नहीं तो फिर थोड़ा सा तूफान या भूकंप आने पे मकान जल्दी क्या हो जाता है, टूट जाता है। क्यों? क्योंकि इस मकान की या उस इमारत की नींव क्या थी, कमज़ोर थी। तो स्वराज्य की नींव, अब यहाँ पे नींव का मीनिंग क्या लेना है, इसका इनडायरेक्ट मीनिंग आपको लास्ट में भी समझाऊंगी, तब बहुत अच्छे समझ में आएगा। और फिलहाल मैं आपको इनडायरेक्ट मीनिंग समझा तो रही हूँ, लेकिन चैप्टर पूरा कंप्लीट होने के बाद बहुत अच्छे समझ में आएगा, है ना। स्वराज्य आज़ादी, आज़ादी की नींव। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जो हैं, उन्होंने अपने महल में अपने पति से परमिशन लेकर, जितनी भी दासियां थी उनके लिए परमिशन लेकर एक सेना तैयार की थी। मतलब फ्री टाइम में वो कह देती थी कि इतने बजे तुम लोगों को मैदान में आ जाना है, और वहाँ पर वह क्या सिखाती थी, तलवारबाजी, तीर कमान वगैरह चलाना सिखाती थी। अर्थात उसने अपनी नारी सेना को, जो दासियाँ थी उनको ट्रेनिंग दे के रखी थी कि कभी भी युद्ध हो सकता है और ये जो नारी सेना है वो बहुत बड़ा रोल निभा सकती है। तो उसका नींव बनने कौन जा रही थी, ये नारियाँ। आज़ादी प्राप्त करने का नींव ये नारियाँ बनने जा रही थी। इसने शुरुआत की थी। और जब अंतिम युद्ध हुआ था 1857 में झांसी की रानी का अंग्रेज़ों के साथ, तब इस नारी सेना ने बहुत बड़ा रोल निभाया था और सहायता की थी। अब हम चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। पात्र यहाँ पे लिखा हुआ है लक्ष्मीबाई, सुंदर और जूही करके दोस्त की दासियाँ हैं। दासियाँ तो कह सकते हैं एक तरीके से, लेकिन ये बचपन से ही जब शादी करके आई थी तब छोटी थी और इसको दो दासियाँ सौंपी गई थी। तो ये दासियाँ भी छोटी छोटी थी बच्ची। झांसी की रानी के साथ बड़ी होने पर ये भी बड़ी हो गई। और झांसी की रानी जो है लक्ष्मीबाई, इनको दासी की तरह नहीं बल्कि अपनी दोस्त या सहेली की तरह ही उनके साथ पेश आती थी। तात्या टोपे इनके सेनापति हैं, रघुनाथ राव, ठीक है, ये इनके मंत्री हैं। इतने पात्र हैं हमारे। तात्या टोपे सेना नायक सामने लिखा हुआ है। अब ये जो चैप्टर है ये ब्रिटिशों से संबंधित है कि आखिरी युद्ध करने जा रही है झांसी की रानी, तब वह तंबू में, अर्थात आपको पता है जब युद्ध की युद्ध छिड़ जाता है, शुरू हो जाता है, तो रेगिस्तान के थोड़ा दूर या जंगल एरिया में, सुनकार एरिया में तंबू बना के, जिसे हम टेंट कहते हैं, वो बना के राजा लोग रहते हैं, रोज़ रोज़ महल की तरफ नहीं जाते हैं, ठीक है। तंबू में बैठी है और जूही और मुंदर, इन तीनों का संवाद चल रहा है। अब इस चैप्टर के पीछे जो मेन बात है वो है रघुनाथ राव और तात्या टोपे की। अब आपको पता है हमारे देश को गुलाम बनाने में बहुत सारे मंत्रियों का हाथ था। कुछ मंत्री थे जो झांसी की रानी के महल में, या ऐसे ही नॉर्मली कहें कि जो भी राजा ब्रिटिशों के अगेंस्ट में खड़े हो जाते थे ना, उनके वो लोग क्या करते थे, ब्रिटिशर लोग कुछ मंत्री खरीद लेते थे या कुछ दास दासियाँ खरीद लेते थे या कोई भी ऐसा गुप्तचर रख देते थे जो राजा की पूरी पूरी जानकारी देता था। झांसी की रानी के महल में भी ऐसा ही एक मंत्री था जो पूरी की पूरी प्लानिंग होती थी ना युद्ध की झांसी की रानी की, वो जाके इंफॉर्मेशन बता देता था। और इसी प्रकार इतनी तैयारियाँ करने के बाद भी, इतनी प्लानिंग करने के बाद भी झांसी की रानी पराजित हो जाती थी। तो यहाँ पे रघुनाथ राव मंत्री और सेनापति जो हैं, अब आपको पता है मंत्री सेनापति दोनों राजा के साथ महल में ही रहते हैं और इनको पूरी सुख सुविधाएँ दी जाती हैं जैसे एक राजा को प्राप्त होती हैं। अब इन ऐशोआराम की ज़िंदगी में ये लोग इतना खो चुके हैं कि इन्हें एहसास ही नहीं रहा है कि युद्ध छिड़ चुका है और हमारे हाथ से काफ़ी जो किले हैं, महल हैं, वो जा चुके हैं। अब झांसी की रानी यहाँ पर ये चिंता जताते हुए अपना संवाद या ये कहें कि अपना चैप्टर शुरू कर रही हैं झांसी की रानी से। पहले ब्रैकेट में लिखा हुआ है, युद्ध भूमि का दृश्य अंकित किया जा सकता है। कैंप कहीं पास ही लगा हुआ है। महारानी लक्ष्मीबाई का तंबू का एक भाग दिखाई दे रहा है। दोनों लाल कुर्ती के पर्दे उठने पर महारानी लक्ष्मीबाई अपनी जूही सखी जूही के साथ उत्तेजित अवस्था में मंच पर प्रवेश करती हैं। उत्तेजित मतलब बहुत ही एक्साइटेड होकर, मतलब ये जो चैप्टर लिखा गया है ये खेला जा रहा है मंच पर, ठीक है। कुछ पात्र हैं, कुछ कैरेक्टर्स हैं, वो निभा रहे हैं और उनको देख देख के लेखक ने क्या किया है, इस चैप्टर को लिखा है, इस नाटक को चैप्टर का रूप दिया है। प्रवेश करती हैं मंच मतलब स्टेज पर। लाल कुर्ती के सैनिकों की वेशभूषा में जूही और दोनों लाल कुर्ती की सैनिकों की वेशभूषा में है, अर्थात झांसी की रानी भी है और इसकी जो सखियां हैं या दासियां हैं वो भी लाल कुर्ते में हैं। लक्ष्मीबाई, अरे मेरे देखते देखते क्या से क्या हो गया जूही। झांसी कलापी, यहाँ पे थोड़ा आपको करेक्शन करना पड़ेगा, कालपी लिखा हुआ है ना, वहाँ आपको करना पड़ेगा कलापी। कलापी ग्वालियर कहाँ गई, परंतु मंजिल है कि पास आकर भी हर बार दूर चली जाती है। अर्थात वो कोशिशें कर रही है कि ये जो सारे किले चले गए हैं वो मैं वापस ले लूँगी, लेकिन मंजिल आते आते, मंजिल का मैंने यहाँ पे क्या लेना है, सफलता, अर्थात जीत। ब्रिटिशों के साथ युद्ध करने में जीत आते आते क्या हो जाती है, दूर चली जाती है। स्वराज्य को आते हुए देखती हूँ, परंतु दूसरे क्षण मार्ग में हिमालय अड़ जाता है। स्वराज्य आज़ादी, हिमालय का मीनिंग यहाँ पे लेना है, बहुत बड़ी मुसीबत। अब यहाँ पे हिमालय क्यों कहा गया है? क्योंकि आपको पता है हिमालय हमारे देश का सबसे ऊँचा पर्वत है। तो बहुत बड़ी मुसीबत जब आ जाती है तब कहते हैं बीच में हिमालय आ गया। उसे पार करती हूँ तो महासागर की डरावनी लहरें थपेड़े मारने लगती हैं। अब इतनी मुश्किलों से, इतनी कोशिशें करके हिमालय जैसे पर्वत के रूप में जो मुसीबत थी उसे पार कर लिया, उसे दूर कर दिया, तो पीछे क्या है? महासागर की डरावनी लहरें, मतलब बहुत बड़ा सागर है, उसकी लहरें उसे पीछे धकेल देती हैं। तो मान मान एक मुसीबत से दूर उभरी थी या निकली थी और वापस दूसरी मुसीबत आ जाती है। उनसे जूझती हूँ अर्थात स्ट्रगल करती हूँ तो नाविक सो जाते हैं। नाविक के सोने का अर्थ है मेरे सेनापति तात्या टोपे और मंत्री रघुनाथ राव। देखो जूही उधर क्षितिज पर देखो। क्षितिज का मीनिंग होता है ऐसी रेखा, काल्पनिक रेखा जहाँ आकाश और धरती मिलते हुए दिखाई देते हैं। हम दूर आस मैदान में खड़े रहे ना, तो दूर जहाँ जहाँ तक हमारी दृष्टि नज़र जाती है वहाँ पे ऐसे लगता है कि आकाश नीचे झुक रहा है और ज़मीन दोनों मिल रहे हैं, उसे कहते हैं क्षितिज। कैसी लपलपाती हुई लपटें उठ रही हैं। लपटें मतलब आग की लपटें। सारा आकाश धूम घटाओं से छाया हुआ है। धूम घटाओं का मीनिंग होता है बड़े बड़े काले बादल। प्रलय का मीनिंग होता है तूफान। भूमि का रोल। प्रलय की भूमिका है, लेकिन राव साहब हैं कि रक्तमंडल की छाया में ऐशो आराम में मशगूल हैं। प्रलय की भूमिका अर्थात ये जो ब्रिटिशों ने हमारे इतने सारे किलों पर आक्रमण करके रखा है या अपने में कब्जे में करके रखा है, तो ये किसके समान है? तूफान के समान। लेकिन रघुनाथ राव ये हैं कि रक्तमंडल की छाया में ऐशो आराम में मशगूल है। रक्तमंडल का मीनिंग यहाँ पे लेना है, चारों तरफ खून बहा हुआ है, लेकिन ये लोग अपने ऐशो आराम की ज़िंदगी में लीन हो गए हैं। आवेश में आते आते सहसा मौन हो जाती है। बहुत आवेश में आ गई है लेकिन फिर चुप हो जाती है। जूही कुछ कहने के लिए मुंह खोलती है, महारानी फिर बोलती है, जूही मैंने प्रतिज्ञा की थी कि मैं जा, अपनी झांसी नहीं दूंगी, लेकिन झांसी हाथ से निकल गई। नहीं नहीं, झांसी हाथ से नहीं निकली, मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी, मैं अकेली हूँ तो उससे क्या, मैं झांसी लेके ही रहूँगी। सिंपल सी लैंग्वेज है, दोनों के बीच संवाद चल रहा है। कहती है कि झांसी हाथ से निकल गई, लेकिन फिर मैं इसे वापस करके ही आऊँगी। कौन कहता है पक्के लिए महारानी, आप तो गीता पढ़ती हैं, फिर ये निराशा कैसी। अब ये जो शब्द आया है गीता पढ़ती हैं, इसका इनडायरेक्ट मीनिंग अभी का भी समझा देती हूँ। गीता पढ़ना, अब जब कृष्ण और कृष्ण इसके सारथी बने थे अर्जुन के, तब अर्जुन ने देखा कि सामने मेरे सारे के सारे सगे संबंधी खड़े हैं, ठीक है, तो मैं युद्ध नहीं करूँगा।
अब बहुत डिटेल में समझाना तो पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा सा शॉर्ट में इसको समझाऊँगी कि कृष्ण कहते हैं कि तुझे केवल कर्म करना है, भले सामने सगे संबंधी खड़े हैं, लेकिन न्याय दिलाने के लिए या धर्म को स्थापित करने के लिए जब अधर्म असत्य बढ़ता जा रहा हो और असत्य की विजय हो रही हो, अधर्म की विजय हो रही हो, तो दुर्योधन का जो पक्ष था वो अधर्म की तरफ था, जबकि अर्जुन युधिष्ठिर पांडवों का पक्ष था वो किसका था? धर्म और सत्य की राह पे था। तो कहा यदि तुझे अधर्म का नाश करना है और धर्म की स्थापना करनी है तो तुझे युद्ध करना ही पड़ेगा। तो महारानी झांसी की रानी जो हैं, ये लक्ष्मीबाई हैं, वो रोज़ की रोज़ गीता पढ़ती थी। तो कहा जब आप गीता पढ़ती हैं तो आप ये इतना निराश क्यों हो रही हैं? अब इसका एक और भी इनडायरेक्ट मीनिंग है कि कृष्ण ने कहा कि तुझे न केवल कर्म करना है, अब जीत होगी या पराजय वो तेरे हाथ में नहीं है, वो ईश्वर के हाथ में है। तुझे तो केवल क्या करना है, प्रयत्न और मेहनत करनी है या युद्ध करना है। तब अर्जुन ने कहा कि हे कृष्ण, मैं युद्ध करूँगा, लेकिन इन सगे संबंधियों का खून बहाकर और जो यदि मैं विजय प्राप्त कर भी लूँ और मुझे सिंहासन मिल भी जाए या हस्तिनापुर का राज्य मिल भी जाए तो भी मैं खुशी से उस सिंहासन पे नहीं बैठ पाऊँगा, क्योंकि वो जो सिंहासन होगा वो मेरे सारे चाचा, ताऊ और जो शकुनी मामा हैं, वो गुरुजन, इनके गुरु द्रोणाचार्य, उनका बेटा अश्वत्थामा, इन सबको मार के, या दुर्योधन, ये मेरे सब भाई हैं सौ कौरव, इनको मार के रक्त से रंजित सिंहासन पे मैं बैठ नहीं सकूँगा। तब कृष्ण ने कहा कि तेरा जो कर है ना, तेरा जो फ़र्ज़ है वो केवल कर्म करने में है, फल क्या मिलेगा, तुझे जीत मिलेगी ये तो पक्का नहीं है, तू हारेगा ये भी कुछ पता नहीं है, तो तुझे केवल क्या करना है, युद्ध करना है, फल की अपेक्षा रखनी नहीं है। तो यहाँ पे जूही जो है वो लक्ष्मीबाई को यही बात समझाती हैं कि आप तो गीता पढ़ती हैं जिसमें निष्काम कर्म करने की प्रेरणा दी है। निष्काम मतलब कर्म करना है लेकिन फल की अपेक्षा या इच्छा नहीं रखनी है, ठीक है। तो आप यदि गीता पढ़ती हैं तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है, आपको तो केवल क्या करना है, युद्ध करना है। I hope आपको ये इनडायरेक्ट मीनिंग समझ में आया होगा। मैं निराश नहीं हूँ, मैं जानती हूँ कि मैं झांसी लेके रहूँगी, लेकिन तुम क्या नहीं जानती उस दिन बाबा गंगादास ने मुझसे क्या कहा था। बाबा गंगादास एक संत हैं जिन्होंने झांसी की रानी को कुछ कहा था। जब तक हमारे समाज में छुआछूत, ऊंच नीच का भेद नहीं मिट जाता, तब जब तक हम विलासप्रियता को छोड़ के जनसेवक नहीं बन जाते। विलासप्रियता का मीनिंग होता है ऐशो आराम की ज़िंदगी जीना। अब ये विलासप्रियता का इनडायरेक्ट मीनिंग लेना है तात्या टोपे और रघुनाथ राव, जो मंत्री ऐशो आराम की ज़िंदगी में डूब चुके हैं और आज़ादी के काम में, आज़ादी के युद्ध में कोई रोल नहीं निभा रहे हैं। तो जब तक हम ऊंच नीच का भेदभाव नहीं छोड़ेंगे, अब जो ब्रिटिशों ने एक बात ये नोट की थी कि जो भारत के लोग हैं ना, वो अपने धर्म के प्रति बहुत ही कट्टरवादी हैं। वो अपने धर्म की बात पे बहुत गुस्से हो जाते हैं। इसलिए उन्होंने मुस्लिमों को हिंदुओं के खिलाफ और हिंदुओं को मुस्लिमों के खिलाफ भड़का के क्या कर दिया था, बहुत से दंगे फसाद खड़े कर दिए थे। ऊंच नीच का भेदभाव, जाति पाति का भेदभाव नहीं मिटता तब तक हम आज़ादी प्राप्त कैसे कर सकते हैं। जनसेवक नहीं बन जाते। जनसेवक अर्थात जो मंत्री है, राजा है या सेनापति है, वो सेनापति बाद में है, लेकिन सबसे पहले क्या है, एक जनसेवक अर्थात जनता का सेवक है। वह केवल ऐशो आराम करने के लिए या शासन करने के लिए बैठाया नहीं गया। तब तक हम स्वराज्य नहीं प्राप्त कर सकते। वह मिलता है केवल सेवा, तपस्या और बलिदान से। सेवा तपस्या का इनडायरेक्ट मीनिंग लेना है, मेहनत करनी पड़ेगी और बलिदान हो सकता है हमें अपना जीवन सेक्रीफाइस करना पड़े। लेकिन महारानी उन्होंने यह भी कहा था कि स्वराज्य प्राप्ति से बढ़कर है स्वराज्य की स्थापना के लिए भूमि तैयार करना। और भूमि तैयार करने का इनडायरेक्ट मीनिंग क्या है, लोगों को एंकरेज करना कि वो लोग अपने परिवारों को छोड़ के, अपनी जिम्मेदारियों को छोड़ के किसके लिए आ जाएं, देश की आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लेने आ जाएं। तो इस तरह हम देश की आज़ादी की या स्वराज्य की क्या खड़ी कर सकते हैं, नींव खड़ी कर सकते हैं। स्वराज्य की नींव का पत्थर बनना, जैसे कोई इमारत खड़ी करनी हो तो हम पहले खुदाई करके उसमें लोहा डालते हैं, है ना। उसी प्रकार यहाँ पे स्वराज्य की नींव बनने का अर्थ है हमें कोशिशें तो करनी पड़ेंगी। यदि हम मर भी गए तो दूसरे लोगों को प्रेरणा मिलेगी कि इन्होंने अपनी जान बलिदान कर दी, लेकिन हम किसी भी प्रकार से इनकी, इनका बलिदान जो है व्यर्थ नहीं जाने देंगे। उसे कहते हैं नींव का पत्थर बनना। सफलता और असफलता दैव के हाथ में है, लेकिन नींव के पत्थर बनने से हमें कौन रोक सकेगा? अर्थात शुरुआत करने से तो हमें कोई रोक नहीं सकता। सफल होंगे, जीत मिलेगी या पराजय, वो तो ईश्वर के हाथ में है, इसलिए हमें उसकी चिंता करनी नहीं है। यह हमारी, हमारा अधिकार है। लक्ष्मीबाई, शाबाश मेरी कर्नल, तुम लोगों से मुझे यही आशा है। जिस स्वराज्य की नींव तुम जैसी नारियां बनने जा रही हैं वह निश्चय ही महान होगा। मुझे इस बात की चिंता नहीं है कि वह मेरे जीवन काल में आता है कि नहीं। झांसी की रानी कहती हैं कि पता नहीं विजय मुझे मिलेगी या नहीं मिलेगी, लेकिन मुझे दुख इस बात का अवश्य है कि मेरे पास शक्ति है, फिर भी मैं दुर्बल हूँ। शक्ति है अर्थात तात्या टोपे, रघुनाथ राव जैसे बड़े बड़े महाबली योद्धा हैं, फिर भी दुर्बल हूँ अर्थात कमज़ोर हूँ, क्योंकि वो ऐशो आराम की ज़िंदगी में डूब चुके हैं। तात्या जैसे सेनापति हैं, ग्वालियर का, हमारे पास ग्वालियर का किला है, फिर भी हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं। जानती हो क्यों?
महारानी, हम विलासिता में डूब गए। जूही आंसर देती है कि हाँ, क्योंकि हम विलासिता में डूब गए हैं। तभी मुस्कुराती हुई मुंदर वहाँ आती है। अब यहाँ पे जूही और लक्ष्मीबाई का संवाद चल रहा था, आगे अब मुंदर का प्रवेश होता है। विलासिता में हम नहीं डूबे हैं, कौन डूबे हैं? राव साहब, बांदा के नवाब सेनापति तात्या। बांदा ये एक प्लेस का नाम है और उनके नवाब मतलब राजा। सेनापति तात्या को एक बांदा का महल भी दिया गया है, इसलिए उसे कहा गया है नवाब। ठीक है। नहीं मुंदर नहीं, सेनापति नहीं। ओ समझी, तुम तो उनका पक्ष लोगी ही। अब मुंदर, अब जूही जो है वो तात, सेनापति तात्या से क्या करती है? प्रेम करती है। तो मुंदर जब उन पर आरोप लगाती है कि सेनापति तात्या रघुनाथ राव जो हैं वो क्या हैं, ऐशोआराम की ज़िंदगी में डूब चुके हैं, तो मुंदर कहती, जूही कहती है कि नहीं, सेनापति तात्या वो ऐशोआराम की ज़िंदगी में डूबे नहीं हैं, बल्कि मैं उसका पक्ष नहीं ले, तुम तो उनका पक्ष लोगी ही क्योंकि तुम उनसे प्रेम करती हो, लेकिन जो तथ्य है उसको छुपाया नहीं जा सकता। तथ्य अर्थात जो हकीकत है उसे छुपाई नहीं जा सकती। सरदार तात्या राव साहब को अपने तन मन का स्वामी मानते हैं। देखो आगे क्या है, सरदार तात्या राव साहब को अपने तन मन का स्वामी मानते हैं और तुम उनको अपना स्वामी मानती हो। अर्थात तात्या जो हैं वो राव साहब की बहुत ही आज्ञाकारी बन के रहते हैं। तो जूही मुंदर कहती है और तुम उन्हें अपना स्वामी अर्थात अपना प्रेमी मानती हो। मैं उनको अपना स्वामी मानती हूँ और मानती रहूँगी, लेकिन उनसे भी अधिक मैं महारानी को अपना स्वामी मानती हूँ, क्योंकि वो इस देश की क्या है, रानी है। महारानी से भी बढ़ के मैं किसको अपना स्वामी मानती हूँ? अपने देश को। इसलिए देश के लिए मैं सरदार को क्या कर सकती हूँ? ठुकरा सकती हूँ और ठुकरा चुकी हूँ। सरदार का मैं यहाँ पे लेना है तात्या टोपे। जूही तू तो नाराज़ हो गई। मेरे कहने का मतलब ये नहीं था, मैं तो केवल इतना ही कहना चाहती थी, जब तूने उन्हें अपना स्वामी मान लिया है तो तुम उन्हें रोकती क्यों नहीं हो? अर्थात तुम्हें पता है कि तुम उनसे प्रेम करती हो, तो तुम उन्हें रोकने की कोशिश करो और कहो कि वो आ जाएं इधर युद्ध में लड़ाई लड़ने। जूही ने उन्हें रोका है मुंदर। लक्ष्मीबाई कहती हैं कि उन्होंने रोकने का प्रयत्न किया था लेकिन वो माने नहीं थे। मैं जानती हूँ जब राव साहब के कहने पे तात्या से नाचने के लिए बुलाने आए थे, राव साहब ने कहा था कि मुंदर जूही जो है वो बहुत ही अच्छा नृत्य करती है और तुम उसे कहो क्योंकि वो तुम्हारा कहना अवश्य मानेगी। तो वो तात्या टोपे से क्या करने आए थे? बुलाने आए थे, लेकिन मुंद जूही ने उन्हें मना कर दिया। जानती हो क्यों? क्योंकि सेनापति तात्या और राव साहब ऐशोआराम की ज़िंदगी में डूबे हुए हैं और जूही को ये पसंद नहीं है। मैं स्वराज्य के लिए नाच सकती हूँ, नाच सकती हूँ अर्थात युद्ध कर सकती हूँ।
बराबर नाचती रही हूँ, परंतु विलासिता में डूबने के लिए अपनी कला को किसी गले, किसी के गले की फांसी नहीं बना सकती हूँ। अर्थात मैं नाचूँगी, वो जो कहेंगे करूँगी, लेकिन वो विलास प्रियता में डूबे हुए हैं तो मैं उनके कहने पे नहीं नाचूँगी। जो मुझको ऐसा कहेगा, जो मुझे ऐसा करने के लिए कहते हैं, उनको मैं ठोकर मार सकती हूँ। अर्थात भले मैं उन्हें अपना स्वामी मानती हूँ, प्रेम करती हूँ, फिर भी मैं उनका ये कहना नहीं मानूँगी। ठीक ही तो कह रहे ठोकर ही तो नहीं मार सकते जूही, यही दर्द तो हमें कचोट रहा है। कचोट रहा है अर्थात अंदर ही अंदर दर्द दे रहा है। अगर ठोकर मारकर हम उनकी मदहोशी दूर कर सकते तो बात ही क्या थी। अर्थात हम उन्हें धोखा दे के या किसी भी प्रकार से वापस लेके आए, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा है। औरों की बात नहीं जानती, मुझे आज्ञा दीजिए, मैं ठोकर मारने को तैयार हूँ। जूही कह रही है कि औरों का पता नहीं, लेकिन आप कहेंगी तो मैं उन्हें ठोकर अवश्य मार दूंगी। मैं भी तैयार हूँ, चलो हम सब उनकी नींद हराम कर देते हैं। लक्ष्मीबाई, नहीं मुंदर, हम उनकी नींद हराम नहीं कर सकते। अब तो दुश्मन की ठोकर ही उनकी नींद नींद से उन्हें जगा सकती है। अर्थात जब दुश्मन अर्थात ब्रिटिशर उन्हें धोखा देंगे या उन पर आक्रमण करेंगे उनके महल पे, तभी क्या हो सकता है, उनकी नींद खराब हो सकती है। दुश्मन की ठोकर, हाँ ये आप क्या कह रही हैं? जूही, दोस्त की ठोकर अविश्वास की खाई को और भी चौड़ा कर देती है। अर्थात जिसे हम दोस्त समझ रहे हैं और वो हमारे साथ धोखा करे तो हमारे मन में उसके प्रति क्या जगता है, अविश्वास। क्या तुम नहीं जानती कि एक दूसरे को किस दृष्टि से देखते हैं? दृष्टि मतलब नज़रिए से। अर्थात हम यदि उन्हें धोखा देंगे या किसी भी प्रकार से छल कपट करेंगे तो उनका हमारे ऊपर से क्या उठ जाएगा, विश्वास उठ जाएगा। क्या ऐसी स्थिति में मेरे कुछ कहने से शंकाओं की घटा और भी नहीं गहरा उठेगी? अर्थात वो हम पे क्या करने लगेंगे, शंका करने लगेंगे। भाई साहब ठीक कहती हैं, शंकाएं अविश्वास पैदा करती हैं। अर्थात जहाँ विश्वास होता है वहाँ शंका नहीं होती, जहाँ शंकाएं होती हैं वहाँ अविश्वास होता है। क्या तुम नहीं जानती कि हम एक दूसरे अविश्वास से उत्पन्न निराशा को दूर करने के लिए पायल की झंकार और भी झनक उठेगी। श्रीखंड और लड्डुओं पर जान देने वाले ब्राह्मणों के आशीर्वाद का स्वर और भी तेज हो उठेगा। अर्थात कोई भी काम जब करना हो ना, तो अच्छा काम करना हो, अच्छे काम की शुरुआत करनी हो, तो ब्राह्मणों को आपको पता है श्रीखंड अर्थात एक प्रकार की स्वीट होती है और लड्डू खिलाए जाते हैं, है ना। तो कह रहे हैं कि ये लोग और भी क्या हो जाएंगे, इनका, इनके मन में जो और भी विश्वास, हमारे प्रति जो विश्वास है वो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। कहीं सहसा कहीं तोपों की दूर आवाज़ सुनाई देती है। जूही, तू अगर तात्या को खोज सके तो तुरंत उन्हें यहाँ लेने के लिए, आने के लिए बोल देना। कहा कि अगर तुझे कहीं तात्या टोपे दिखे तो अवश्य उसे लेकर आना। ओके, पार्ट टू में हम इसका आगे का पेज करेंगे। I hope आपको ये समझ में आया होगा। Thank you.